हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi A2 phone को आप लोग कैसे फास्ट चार्जिंग कर सकते हैं। अगर आपके पास एक Redmi A2 phone है, उसमें जो है फास्ट चार्जिंग नहीं हो रहा है, तो आज के वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ गाइस कि कैसे आप लोग अपने Redmi, Redmi A2 phone को फास्ट चार्जिंग कर सकते हैं। तो इस वीडियो को गाइस लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फास्ट चार्जिंग करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है गाइस, अपने फ़ोन को पावर ऑफ करके चार्ज में लगाना है। जब आप लोग फ़ोन को पावर ऑफ करके चार्ज में लगाओगे तब भी जो है आप लोगों को फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाएगा। आप लोग ट्राई करके देख सकते हैं गाइस, ठीक है। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, यहाँ पर से ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर गाइस एक ऑप्शन है एरोप्लेन मोड का, देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन। तो इस एरोप्लेन मोड को जो ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद अपने फ़ोन को चार्ज में लगाना है। उसके बाद भी जो है आप लोगों को फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाएगा। आप लोग ज़रूर से ये भी ट्राई करके ज़रूर से देख लीजिए। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर ऊपर में एरोप्लेन मोड नहीं मिलता है तो मैं आप लोगों को सेटिंग में से भी ऑन करके दिखा देता हूँ गाइस। तो यहाँ पर सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से एक ऑप्शन मिलेगा गाइस, थोड़ा सा नीचे कनेक्शन एंड शेयरिंग का, देख सकते हैं। इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और देख सकते हैं ये रहा एरोप्लेन मोड। यहाँ से भी जो है आप लोग अपने फ़ोन को एरोप्लेन मोड को ऑन कर सकते हैं, ठीक है गाइस। इसको ऑन कर दीजिए, फ़ोन को चार्जिंग चार्जिंग में लगा दीजिए और आपका फास्ट चार्जिंग होने लग जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, अगर आपके फ़ोन में बैकग्राउंड में बहुत कुछ हो रहा है तब भी जो है आप लोगों को फास्ट चार्जिंग देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि बैकग्राउंड में अगर बहुत सारे एप्लीकेशन आप लोगों के रन हो रहे हैं तब भी आप लोगों के फ़ोन में फास्ट चार्जिंग नहीं मिलेगा। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर रिसेंट में यहाँ पर मैंने तीन एप्लीकेशन चलाए हैं। अगर आपके बैकग्राउंड में ऐसे करके ही बहुत सारे एप्लीकेशन रन हो रहे हैं, जैसे कि आप लोगों का गेम्स वगैरह हो गया, म्यूज़िक वीडियोस, बहुत सारे कुछ कुछ रन हो रहे हैं बैकग्राउंड में, तो उन सबको क्लियर कर देना है। क्लियर करने के बाद आप लोगों का फास्ट चार्जिंग होने लगेगा। उसके बाद अगर आपके बैकग्राउंड में जो है आ, कुछ अपडेट हो रहा है ऑटोमेटिकली, उसके लिए भी आप लोगों को फास्ट चार्जिंग नहीं कर सकते हैं। अपडेट कैसे स्टॉप करेंगे, यहाँ पर आप लोगों को प्ले स्टोर पे जाना है। यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया सेटिंग्स जो है मैं आप लोगों को बताऊँगा। प्ले स्टोर पे जाने के बाद ऊपर के साइड में देख सकते हैं एक जीमेल का लोगो है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं सेटिंग्स का ऑप्शन है, सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर मैंने गलत ऑप्शन पे क्लिक कर दिया गाइस, तो मैं फिर से यहाँ पर सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा गाइस, और यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन है नेटवर्क प्रेफरेंस का, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं सेकंड वाला जो ऑप्शन है ऑटो अपडेट ऐप्स, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आप लोगों को तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर से अगर आपके फ़ोन में इन दोनों पे सेट है, जैसे कि ओवर एनी नेटवर्क्स और एक ऑप्शन है ओवर वाईफाई ओनली, इन दोनों पे अगर सेट होंगे तो क्या होगा गाइस, आपके बैकग्राउंड में जो है ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन अपडेट होते रहेंगे। उससे क्या होगा गाइस, आपका फास्ट चार्जिंग जो है वो नहीं हो पाएगा।
तो इसको ऑफ करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर एक लास्ट वाला ऑप्शन है डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स, मतलब ऑटो अपडेट ऐप्स यहाँ पर ऑफ हो जाएगा। तो लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर ओके पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है गाइस। अभी जो है आप लोगों का ऑटो अपडेट का जो फीचर्स है वो यहाँ पर बंद हो चुका है। उसके बाद जो है आप लोगों को फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाएगा अपने Redmi A2 phone में, ठीक है गाइस। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, फास्ट चार्जिंग करने के लिए अपने एडाप्टर को एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है गाइस। एडाप्टर ही है गाइस मेन, अगर आप लोगों का एडाप्टर ही ख़राब होगा तो सेटिंग्स में से जो कर लीजिए आप लोग, तब भी आप लोगों का फास्ट चार्जिंग नहीं होगा, ठीक है गाइस। तो सबसे पहले जो है आप लोगों को एडाप्टर को ही चेक करना है। अगर आपके घर में दूसरा एडाप्टर है तो दूसरे एडाप्टर से जो है आप लोगों को फ़ोन को चार्ज में लगा देना है और देखना है गाइस कि दूसरे एडाप्टर से फास्ट चार्जिंग हो रहा है कि नहीं, ठीक है। अगर दूसरे एडाप्टर से फास्ट चार्जिंग हो रहा है तो अपने एडाप्टर को जो है चेंज कर लेना है, मतलब नया खरीद लेना है। आपका एडाप्टर जो है ख़राब हो चुका है, इसके लिए आप लोगों को फास्ट चार्जिंग देखने को नहीं मिल रहा है, तो चेंज कर लेना है, नया एडाप्टर खरीद लीजिए। उसके बाद आप लोगों का फास्ट चार्जिंग होने लगेगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, अपने डाटा केबल को एक बार चेक कर लेना है। अगर आप लोगों का जो केबल है वो भी ख़राब होगा तब भी जो है आप लोगों को फास्ट चार्जिंग नहीं होगा आपके फ़ोन में, ठीक है गाइस। तो अपने केबल को चेंज कर लेना है। अगर ख़राब हुआ तो चेक कर से करेंगे। चेक करने के लिए अगर आपके घर में दूसरा डाटा केबल है तो अगर घर में नहीं है तो दुकान में से भी आप लोग जाके चेक कर सकते हैं कि मुझे एक डाटा केबल दीजिए, मुझे फ़ोन को चेक करना है, तो वहाँ पर से भी आप लोग चेक कर सकते हैं दुकान पे ही। अगर आप लोगों को नया डाटा केबल से फास्ट चार्जिंग हो रहा है तो उस डाटा केबल को ख़रीद लीजिए और अपने पुराने वाले को गाइस उसको घर में ही रहने दीजिए। तो ऐसे करके जो है आप लोग डाटा केबल और एडाप्टर को चेंज कर लीजिए, आप लोगों को फ़ोन में फास्ट चार्जिंग होने लगेगा। उसके बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ यहाँ पर चार्जिंग पिन देखने को मिलेगा हमें। अगर आपके चार्जिंग पिन में जो है बहुत सारे गंदगी लगे होंगे तब भी जो है आप लोगों का फास्ट चार्जिंग नहीं होगा। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को फ्लैश लाइट जला के दिखा देता हूँ गाइस। तो देख सकते हैं चार्जिंग पिन के अंदर मेरा कोई भी गंदगी नहीं लगा है। अगर आपके चार्जिंग पिन में गंदगी होंगे आप लोगों को फ्लैश लाइट जला के देख लेना है। अगर बहुत सारे धूल मिट्टी लगे हुए होंगे तब आप लोगों को उनको साफ़ करना होगा। साफ़ कैसे करेंगे? साफ़ करने के लिए यहाँ पर एक पतला सा छोटा पिन लेना है। पिन लेने के बाद एकदम बॉर्डर में, ठीक है गाइस, आपको ये नहीं कि बीच में पिन घुसा दो, एकदम बॉर्डर में, मतलब जो यहाँ पर बाउंड्री है ना अंदर में, तो अंदर के बाउंड्री में से आप लोगों को पिन को ऐसे घुमाते रहना है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर से घुमाने से क्या होगा, आपको जितने भी धूल मिट्टी होंगे या कुछ लगा होगा पिन में वो सब यहाँ पर साफ होके बाहर आ जाएगा। उसके बाद भी जो है आप लोगों को फास्ट चार्जिंग होने लगेगा। और फिर भी नहीं हो रहा है तो इसका मतलब आपका चार्जिंग पिन ख़राब है, आप लोग चार्जिंग पिन चेंज कर लीजिए अपने सर्विस सेंटर पे, ठीक है गाइस। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Redmi A2 phone में फास्ट चार्जिंग कर पाएंगे गाइस। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।